दोस्तों, भारत के सबसे बड़े एपिक महाभारत से निकले किरदार हिंदी और साउथ सिनेमा के सबसे बड़े स्टार्स और इससे एक कहानी जिसके ज़बरदस्त एक्शन में इमोशंस कहीं भी कमज़ोर नहीं पड़ते। kalki 2898 AD एक सच्ची इंडियन एपिक फिल्म के मानव भांति है। सबसे आइकॉनिक इंडियन फिल्मों को उठाइए, उनके review देखने की बात करें तो भारतीय सिनेमा फैंस की नसों में घुल चुकी ramesh sippi की शोले हो या फिर एम एस rajamauli की ऑस्कर विनर rrr, हर फिल्म में कमियां तो मिल ही जाती हैं, लेकिन इन आइकॉनिक फिल्मों के आइडिया इतने ज़्यादा यूनिक और इतने ज़्यादा बोल्ड थे कि इन्हें अपने तरह का पहला सक्सेसफुल एक्सपेरिमेंट बनाते थे। बल्कि बात करें kalki 2898 AD भी एक ऐसी फिल्म है और क्यों है ये मैं बताऊंगा आज की हमारी इस वीडियो में। नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल gossip wali gallery में। kalki 2898 AD की बात करने आ गया हूं, जिसमें prabhas ने खुद को बाहुबली के बाद अपने स्टारडम का लेवल मैच करने वाला एक रोल दिया है, जिसमें महानायक amitabh bachchan जी को वो किरदार मिला है जो उनके कद के साथ न्याय करता है। यह फिल्म deepika padukone को मिले की बात करें टॉप इंडियन एक्ट्रेस के टैग को जस्टिफाई करती हैं और दिखाती हैं कि कमल हसन को क्यों यूनिवर्सल स्टार कहा जाता है। पर इन सबसे बढ़कर kalki 2898 AD इंडियन कल्चर की गहराई में रची बसी एक ऐसी एपिक कहानी लेकर आई है जिसे बड़े पर्दे पर देखते हुए सांसों का थम जाना, पलकें ना झपकना जैसी फीलिंग आती है। बल्कि फिल्म की शुरुआत की बात करें, दुनिया का पहला शहर कहे जाने वाले काशी से, जो अब दुनिया का आखिरी बचा हुआ शहर है, मगर ये शहर भी कितने दिन सांस ले पाएगा ये तय नहीं। काशी में उल्टे पिरामिड की शक्ल में एक कॉम्प्लेक्स का दरवाजा, जहां पानी, साफ हवा, फल फूल जैसे सारे नेचुरल रिसोर्सेज मौजूद हैं। तबाह हो रही दुनिया के लोगों के लिए kalki 2898 AD के लीड किरदार भैरव के लिए ये कॉम्प्लेक्स एक सपना है। ये संसार के अंतिम तमाशे से लोगों को बचा पाने वाला एक मॉडर्न मोक्ष कहला सकती है। कॉम्प्लेक्स का एक डार्क सीक्रेट है, ये अपने एक अलग भगवान है सुप्रीम यास्किन यानी कमल हसन, जो खुद किसी बड़े कल की तैयारी में है। वैसे अगर बात करें इस डिस्टोपियन संसार में ज़्यादातर महिलाएं इनफर्टाइल होने लगती हैं, यानी वो बच्चे पैदा नहीं कर सकती। जो फर्टाइल होती हैं कॉम्प्लेक्स उन्हें एक्सपेरिमेंट के लिए रखता है। इस कॉम्प्लेक्स में एक टेस्ट केस यानी S U M A T deepika padukone माँ बनने को लेकर काफ़ी ज़्यादा इमोशनल होती हैं। भैरव कॉम्प्लेक्स में एंट्री के लिए एस यू एम ए टी को पकड़कर मानस के हवाले करना चाहता है। अब कौन अपने मकसद में कामयाब होगा भी या नहीं, प्राचीन योद्धा अश्वत्थामा क्यों इस बच्चे की रक्षा करने में इतना ज्यादा डटे हुए हैं? एक प्राचीन संसार से इस डिस्टोपियन संसार तक प्राचीन शक्तियों के खेल से क्या भैरव सिर्फ एक सेल्फिश बाउंटी हंटर भरकर रह जाता है? ये सारे जवाब फिल्म देखने पर अनलॉक हो जाते हैं। जिस तरीके से खुलते हैं उसे देखकर आपका मुंह भी खुला रह जाएगा।
वैसे कहानी के ट्रीटमेंट की बात करें, डायरेक्टर नाग अश्विन ने एक दिलचस्प संसार रचा है। डिस्टोपियन वर्ल्ड की सेटिंग में काशी के डिटेल्स, सारे रिसोर्सेज से भरपूर कॉम्प्लेक्स हाईटेक संसार इंटरेस्टिंग लगता है। वैसे इंटरवल की तरफ आते आते समझ आता है नाग अश्विन ने असल में अपने हीरो और कहानी को सेट करने से पहले एक केयरलेस और कुछ हद तक बचकाना माहौल क्रिएट किया था। बल्कि दो हज़ार आठ सौ अट्ठानवे एडी की बात कर रहा हूँ तो सारा दम मुझे सेकेंड हाफ में ही दिखा और आप में भी बहुत सारे लोगों ने देखा होगा। तो आपको महाभारत की झलकियाँ, prabhas के किरदार का बड़ा ट्विस्ट और कुछ बेहद शानदार कैमियो देखने को मिलते हैं। एक बाहुबली कॉल बैक फर्स्ट हाफ में भी है जिसे देखकर बड़ा मजा आता है। वैसे kalki 2898 के विजुअल्स की बात करें बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव, लेकिन वीएफएक्स अभी भी सुधार की थोड़ी सी गुंजाइश को रखते हैं, खासकर उन हिस्सों में जहां किरदार हवा में उड़ते दिखते हैं। संतोष नारायणन का म्यूजिक, स्टोरी टेलिंग का वह पूरा माहौल जो इस तरह के फिल्म को चाहिए था। हालांकि गाने में म्यूजिक तो अच्छा है लेकिन लिरिक्स और बेहतर होते तो ज़्यादा माहौल बन जाता। एक्टिंग परफॉर्मेंस की बात करें, सेवेंटीज़ और एटीज़ की झलक आपको देखने को मिलेगी जब अमिताभ बड़े पर्दे पर राज किया करते थे। वैसे kalki 2898 AD अगर एक्टर्स के हिसाब से देखें तो अमिताभ की फिल्म ज़्यादा लगी, prabhas की कम। prabhas का किरदार शुरुआत के आधे घंटे में एपिक हो जाता है, हालांकि शुरू से किरदार की राइटिंग के साथ पूरी सिंक में देखते हैं। kalki 2898 AD की बात कर रहा हूँ तो थिएटर्स में इसे देखना चाहिए और आज की विजुअल लैंग्वेज इंडियन कल्चर्स की ग्रेटनेस को कितना शानदार दिखा सकती है। फिल्म के पहले एक घंटे को थोड़े सब्र के साथ देखने के बाद आपको देखने को मिलेगा, जिसकी उम्मीद फिल्म के फर्स्ट लुक से आपको हो रही होगी। लेकिन हमने इंडिया में ऐसी फिल्म बना ली है तो यकीन करने के लिए kalki 2898 AD जरूर देखिए। मुझे लगता है आप लोग देखने के बाद अपने विचारों को जरूर साझा करिएगा। फिलहाल हमारी मेहनत के लिए वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करने के साथ हमारे यूट्यूब चैनल gossip wali gallery को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्दी से सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल ना भूलिएगा।